मातेश्वरी जी के अन्मोल महावाक्य परमात्मा कहां का रास्ता बताते हैं। मातेश्वरी जी की मुल्ली है, कलास है, परमात्मा कहां का रास्ता बताते हैं। गीत, नैन हीन को राह दिखाओ प्रभू। सारे गाते हैं कि नैन हीन को रास्ता दिखाओ प्रभू। तो भगवान कहां का रास्ता दिखाते हैं? अब ये जो मनुष्य गीत गाते हैं, नए नहीन को रहा बताओ, तो गोया रहा दिखाने वाला एक ही परमात्मा ठेरा, तभी तो परमात्मा को बुलाते हैं, और जिस समय कहते हैं, प्रभु रहा बताओ, तो जरूर मनुष्य को रहा दिखाने के लिए, खुद परमात्मा को निरा कार रूप से असाकार रूप में अवश्य आना पड़ेगा, तभी तो स्थूल में रहा बताएंगे, आने बिगर रहा तो बता नहीं सकेंगे, अब मनुष्य जो मुझे हुए हैं, उन मुझे हुओं को रहा चाहिए, इसलिए परमात्मा को कहते हैं, नैनहीन को रहा बताओ प्रभू, इसको ही फिर खिवया भी का जाता है, कि हमारी नया को पार ले जाते हैं, जो उस पार अथ्वा इन पाँच तत्वों की जो वनी हुई, सिरीश्टी है उससे पार कर, उस पार अर्थात पाँच तत्व से पार, जो छटा महतत्व परमदाम है, वहां ले जाते हैं, छटा तत्व अखल जोती महतत्व है, उसमें ले चलेगा तो परमात्मा भी जब उस पार से इस पार आवे तब तो ले जाए पहले तो वो उस पार से इस पार आवे यहां आकर के हमें पढ़ावे हमें तब साथ ले जाएगा ना तो परमात्मा को भी अपने धाम से आना पड़ता है तब ही तो परमात्मा को खिवया कहते हैं वही हम बोट को बोट क्या नाव कौन है आत्मा रूपी नाव को वही हम आत्मा रूपी नाव को पार ले चलता है अब जो परमात्मा के साथ योग रखता है उनको साथ ले जाएगा शेव बाबा उनको साथ ले जाएगा बाकी जो बच जाएंगे वे धर्म राज की सजाई खाकर बाद में मुक्त होते हैं जब सभी मनुशे अती दुखी होते हैं तो परमात्मा को याद करते हैं परमात्मा इस काटों की दुनिया से ले चल फूलों की चाओं में परमात्मा को क्या केते हैं कि हमें इस काटों की दुनिया से फूलों के चाओं में ले चल इससे सिद है कि ज़रूर वो भी कोई दुनिया है अब ये तो सभी मुनुशे जानते हैं कि अब का जो संसार है वो काटों का काटों से बरा हुआ है सब एक दम काटे बन गए हैं एक दुख को दुख देते रहते हैं जिस कारण मनुशे दुख और अशानती को प्राप्त कर रहे हैं और याद फिर फूलों की दुनिया को करते हैं तो जरूर वो भी कोई दुनिया होगी जिस दुनिया के संसकार आत्मा में भरे हुए हैं अब ये तो हम जानते हैं के दुख अशानती ये सब करम बंधन का हिसाब किताब है राजा से लेकर रंक तक हर एक मनुशे मात्र इस हिसाब में पूरे जक्रे हुए है इसलिए परमात्मा तो खुद कहता है आब का संसार कल युग है तो सारा संसार करम बंधन का बना हुआ है। आब और आगी का संसार सत्युग था जिसको फुलों की दुनिया कहते हैं अब वो है करम बंधन से रहित। जीवन मुक्त देवी देवताओं का राज्य जो अब नहीं है। अब ये जो हम जीवन मुक्त कहते हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि हम कोई देश से मुक्त थे। हम दे से मुक्त नहीं थे ना। उन्हों को कोई दे का भान नहीं था। मगर वो दे में होते हुए भी दुख प्राप्त नहीं करते थे। जब हम शुरू शुरू में परमधान से यहां आये थे। हमें दे का भान नहीं था। परतु हमने दे में हमने परवेश किया और फिर हम दे के वशी बूत होते गए। और इतने वशी बूत हो गए कि हम दे को क्या समझ बेठे। खुद मैं ही दे हुँ। मगर वो दे में होते हुए दुख को प्राप्त नहीं करते थे। सत्युग में नहीं प्राप्त करते थे। गोया वहां कोई भी करम बंधन का मामला नहीं है। वो जीवन लेते, जीवन छोड़ते, आदी मध्य अंत को सुख के प्राप्ति का साधन समझते हैं। सुख प्राप्त करते हैं। तो जीवन मुक्ती का मतलब है जीवन होते हुए कर्माती, शरीर में होते हुए कर्म से परे, कर्म के परभाव से परे। आब ये सारी दुनिया पांच विकारों में पूरी जक्डी हुई है। मानों पांच विकारों का पूरा वास है, प्रंतु मनुष्य में इतनी ताकत नहीं है जो इन पांच भुतों को जीच सके। तब ही परमात्मा खुद आकर हमें पांच भुतों से छुडाते हैं। और विश्व, प्रालब्ध, देवी, देवता, पद, प्राप्ध कराते हैं। अच्छा, ओम, शान्ते, और विस्तार से जानने के लिए प्रजापिता ब्रमा को मारी इश्वर्य विश्व विद्याले के किसी भी सिवा केंद्र पर संपर करें। और यदि कोई क्रेशन है तो 9213106986 पर केवल टेलिग्राम करें। ओम।